दोस्तों, मैं अल्पना सरोज, स्वागत है आप सभी का swadisht bhojan में। दोस्तों, आज मैं आपको bakre ka fefda और कलेजी masaledar बनाना बताऊंगी। स्वाद इसका कई गुना ज़्यादा होगा और दोस्तों इसे आप बनाएंगे तो एक बार बना के खाएंगे तो बार बार इसे बना के खाना चाहेंगे। ये मेरा चैलेंज है क्योंकि इसका स्वाद इतना ज़्यादा है दोस्तों, मैं बता ही नहीं सकती आपको कि कितना ज़्यादा अच्छा होगा इसका स्वाद। मैंने भी नहीं सोचा था कि इतना ज़्यादा अच्छा स्वाद होगा इसका। तो दोस्तों आप इसे खाएंगे पेट तो भरेगा पर मन नहीं भरेगा। तो चलिए दोस्तों, इसकी इतनी तारीफ़ हो गई, इसे बनाना भी शुरू करते हैं। तो ये देखिए, मैंने लिया है बकरे के दो फेफड़ा और दो कलेजी। तो हाँ दोस्तों, इसे हम सबसे पहले अच्छे से धो करके साफ़ कर लेंगे। तो हाँ दोस्तों, मैंने यहाँ धोया नहीं है, मैंने धोने का तरीका आपको नेक्स्ट वीडियो में बताया है, तो आप नेक्स्ट वीडियो देखना नहीं भूलिएगा। उसमें मैंने कटिंग करने का प्रोसेस, साफ़ करने का प्रोसेस सबको आपको बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने बताया है। तो देखिए अब इसके पीस मैंने कितने अच्छे से बनाया है, बिल्कुल बहुत ही सुंदर सुंदर बनाया है। देखिए बिल्कुल आप भी इसी तरीके से अगर बनाना चाहते हैं
तो आप दोस्तों ऊपर दिए आई बटन पर क्लिक करके कटिंग का प्रोसेस आप जान सकते हैं। मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से सारे टिप्स आपको समझाया है। दोस्तों अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में बेल की घंटी है उसे बजाना आप नहीं भूलिएगा।
तो चलिए दोस्तों, इसे हम बनाने के प्रोसेस पे चलते हैं। चूल्हा इधर जला दिया है, कढ़ाई मैंने चूल्हे पे चढ़ा दिया है। अब इसमें डाल देंगे सरसों का तेल। तेल थोड़ा ज़्यादा ऐड करेंगे। तेल जैसे ही गर्म होगा वैसे इसमें हम फेफड़ा कलेजी ऐड कर देंगे। उसके बाद इसे हम अच्छे से तेल में मिला देंगे। दोस्तों फेफड़ा और कलेजी में बहुत सारा पानी छूटेगा। आप इसे तेज़ आंच पे पकाना और इसे आपको तब तक पकाना है जब तक कि अच्छे से लाल ना हो जाए तेल में, तब तक इसका पूरा पानी ख़त्म हो जाएगा और तेल में बहुत ही अच्छे से लाल हो जाएगा, तब तक इसे हमें पकाना है। और इसे हम बीच बीच में चेक भी करते रहेंगे, इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखना। इसे हम ढक देंगे। जब तक पक रहा है तब तक आपको खेतों की सैर करा देते हैं दोस्तों। तो इधर देखिए अभी धान कटने की सीज़न चल रही है, तो मेरी सासू माँ खेतों में बहुत सारा मेहनत कर रही हैं, मतलब धान काट रही हैं। तो यहाँ घर पे मैं फेफड़ा और कलेजी बना रही हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, जो फेफड़ा कलेजी मैंने ढका था पकने के लिए, इसका सारा पानी अच्छे से ख़त्म हो गया है। अब देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से ये लाल हो गया है तेल में। बिल्कुल आपको सेम इसी तरीके से लाल करना है तेल में। जैसे अच्छे से तेल में लाल हो जाए आप इसे कढ़ाई से निकाल के अलग बर्तन में रख ले फेफड़ा और कलेजी को। तो तेल में अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। तो चलिए अब इसे हम मसाले में फ्राई करेंगे। तो हम चूल्हे पर रख देंगे फिर से कोई बड़ा बर्तन, उसमें डालेंगे सरसों का तेल। तेल जैसे गर्म हो जाएगा वैसे इसमें डालेंगे चक्र फूल, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा, तेज पत्ता। उसके बाद इसमें डालेंगे हरा प्याज, बड़ा एक सूखा प्याज और हरी मिर्च ऐड कर देंगे। तो इनको हल्का सा हम लाल कर लेंगे तेल में, ज़्यादा लाल नहीं करेंगे, हल्का सा ही बस फ्राई करेंगे।
तो चूल्हे की आँच उसके बाद आप मीडियम कर देना जब ये हल्के से फ्राई हो जाएंगे तो। उसके बाद दोस्तों अब इसमें हम डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। यहाँ मैंने तीन चार चम्मच लिया है, क्योंकि इसमें इसलिए मैंने ज़्यादा डाला है दोस्तों क्योंकि नॉनवेज में आप अगर अदरक लहसुन का पेस्ट थोड़ा ज़्यादा ऐड करें तो बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। तो इसे भी आपको हल्के से मतलब लाल कर लेने हैं। तो यहाँ देखिए मैंने इसे हल्का सा लाल कर लिया है, बस आपको इतना ही इसे करना है। उसके बाद दोस्तों अब इसमें हम डाल देंगे जो मैंने फेफड़ा और कलेजी तल के रखा है, इनको भी अच्छे से इनमें हम मिलाएंगे। चूल्हे की आंच आप ध्यान रखें कि इस समय मीडियम ही आपको रखना है, नहीं तो सारे मसाले इस समय जलना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि दोस्तों इस रेसिपी में हमें पानी की ज़रूरत नहीं है। ऊपर से डाल देंगे मीट मसाला, आप कोई भी कंपनी का मीट मसाला ऐड कर सकते हैं। उसके बाद इसमें डाल देंगे हम एक बड़ा चम्मच नमक या स्वाद अनुसार। तो इसे हम अच्छे से मिला देंगे। तो इसे हम हल्के हल्के आंचों पे से धीरे धीरे भूनते रहेंगे। तो ये देखिए दोस्तों अच्छे से भुन गया है। अब क्या करेंगे, इसे हम ऐसे मीडियम आंच पे ढक के छोड़ देंगे दो या तीन मिनट के लिए। तो यहाँ देखिए दोस्तों मैंने इसे तीन मिनट के लिए ढका था, तो आप देख सकते हैं तिल कितने ज़्यादा ऊपर आ रहे उभर के, ये अच्छे से पक गए हैं। और हम ऊपर से हरा धनिया ऐड कर देंगे। अगर आपको हरा धनिया पसंद है तो ज़रूर ऐड करें या आप इसे स्किप कर दें। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कितने अच्छे से भुन के तैयार हो गया है, मतलब ये बन के कंप्लीट हो गया है। इसे हम उतार के चूल्हे पर से नीचे रख लेंगे। पर अगर आप जब बना रहे हो दोस्तों तो अगर मसाला अगर आपका लग गया है कढ़ाई में, लगने तो ना पाए, लग रहा है तो आप ज़रूर इसमें पानी के छींटे मारें, या आप इसे बिना पानी से बना रहे तो आप इसे बार बार ध्यान से देखते रहिएगा, जलने ना पाए। तो दोस्तों ये देखिए बहुत ही अच्छा ये बना हुआ है, बहुत ही अच्छा इसका खुशबू आ रहा है दोस्तों। अब इसे हम सर्व कर लेंगे। तो आप इसे रोटी से खाएंगे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा, क्योंकि ज़्यादा दोस्तों ये रोटी से अच्छा लगेगा। पर अगर आपका चावल से भी <laughs> खाने का मन है तो आप ज़रूर खा लीजिएगा। तो दोस्तों आपके मुंह में पानी आ रहा है ना, तो जल्दी से जाइए आप भी ले आइए bakre ka fefda और कलेजी, बनाइए खाइए। कमेंट करना तो बिल्कुल नहीं भूलिएगा कि आप जो ये रेसिपी बनाए थे बना कैसा था, स्वाद कैसा था। तो चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे आपको एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।